तुम्हारी हालत देखने जैसी है पत्थर के सरवाले मैं डाइमंड हेड हूँ, तुम मेरी बात करते हो, कभी अपना नया रूप आइने में देखा है मुझे शैतान बनाने के लिए मैं तुम से बदला लूँगा तुम पहले से ही शैतान थे केविन, अब बाहर से भी बदसूरत बन गए हो जितनी चाहूँ इंसल्ट कर लो, मैं अब भी तुमसे दस कुना बहतर हूँ मेरे पास तुम्हारी सारी शक्तिया है और मेरी भी, मैं हूँ केविन लैले अफसोस, उन में से हर इक की ताकत सिर्फ मेरे दसवे हिससे जितनी है यह वो, गविन सही कहती है, यह चीज बहुत गंभी है बेन? क्या हुआ? मैं कहा हूँ? बेश है हमारा नया चैलेंजर, प्लानेट एर्थ से चैलेंजर? जरा आराम से, तुम नाराज लगते हूँ अब तो मजा चखा नहीं होगा इस वाले में जोश है तुम मुझे लड़ना चाहते हो तुम तेसे कीड़ों को मैं यू मसल देता हूँ तुम तुम झालाज जे तुम तुम एため हुआ है उस्सेवाला ताकतवर बेरहम एक असली ग्लाडियेटर की तरह देखो मेरे दोस्त मैं लड़ना नहीं चाहता एक इनसान अकलमंद और भेड का दिल जीतने वाला मुझे इन दोनों से बहुत फायदा होगा तुम यहां? आखिर तुम ने मुझे इस अचीब सी जगा क्यों भेजा? इसके लिए मैं दिम्मेदार नहीं हूँ तुमने नहीं किया तो फेर किस ने? बहुत हुआ, मैं अब और बर्दाश्ट नहीं कर सकता है, हाथ दाओ हम कहा है? मैंने पूछाई क्यों, हमें यहां से बाहर निकलने करास्ता डूढना ही होगा अब यही तुम्हारा घर है, भागना ना मुम्किन है हम सब को हमारी दुनियाओं से चीन कर लाया गया है हमें इस गैलेक्सी के मज़े के लिए जान हथेली पर रखके लड़ना पड़ता है यह सब कुभारी कलती है इसमें भला मेरी क्या कलती है मता नहीं, बस कलती है लूंच टाइम ओ गोश, इसे देखकर तो जैसे मेरी भूख ही मर गई टेक्नोर्ग अपना हिस्सा मांग ले, इससे पहले खालो टेक्नोर्ग कौन है यहां का चैंपियन अकलमंदी इसी में है कि उसकी हिजजद करो वाउ, इतनी बेजजदी, तुम इसकी ये बत्तमीजी बर्दास कर लोगे देखो, मैं तुम्हारी बस, बहुत हुआ, तुम लड़ना चाहते हो, तो अपनी साइस वाले किसी से लड़कर देखो ये इनसान मुझे हैरान कर रहे है, उन्हें मेरे पास लेया मैं हूँ, स्लिक स्विट मॉंग, ये है मेगा क्रूजर इस जहाज की हर चीज मेरी है, और तुम भी मेरा कोई मालिक नहीं है, स्लिक मदमाज मैं बोलूँगा, तुम सुनोगे ये आँखे इस जहाज की हर चीज देखती हैं, और ये हाथ इस जहाज की हर चीज कंट्रोल करते हैं और मैंने तय किया है, कि तुम्हारी ये रिष्टेदारी, तुम्हें फाइटिंग रेंग में एक दिलचस्प जोडी बनाएगी जोडी, नहीं, मैं इस लूजर से चिपकाना ही रह सकता, तुम्हें तो मेरे मू की बाथ ही छीली, नमूने अब तुम्हारी किस्मत जुड़ गई है, अगर तुम्हें से एक मर गया, तो इन जंजीरों की वज़े से दूसरा भी मरेगा तुम्हारा अगला अपोनेंट इंतजार कर रहा है यहां सिर्फ एक ही ज्रेंपियन रह सकता है, वह हुआ है बहुत बढ़िया पेवदूफ अब चुप भी रहो कैफ, अब ये हम दोनों की प्राब्लम है अब ये चुप कूराम मुझे और मुझे और मुश्किल में डालेगा, पर ज़्यादा देर के लिए नहीं याद है उसने कहा था, अब हमारी किसमत जुड़ गई है, ये बस दो मिनट पहले की बात है अब एम में अबटू बात है हुआ हुआ है हुआ है यह तुम्हें दर्द हुआ है यह तुमने जानमुच कर किया बिलकल तुम मेरे बस नहीं हो समझे है अगर हमें जिन्दा रहना है तो हमें मिल कर काम करना होगा मैं क्यों तुम तुम्हारे साथ काम करूंगा तुम बेकार हो इस बेवकूफ को मैं अकेले संभालूंगा तुम कुछ कह रहे थे मैं समझ किया स्टिंग फ्लाय के लिक्विड और हीट ब्लास के फायर बॉल्स को मिक्स करो किसलिए करो तो सही पता चल जाएगा अगर तुमने अपने पावर्स कॉम्बिनेशन में इस्तिमाल किया तो तुम्हारी ताकत बहुत बढ़ेगी मिसाल के लिए एक्सेलारेट की स्पीड प्लस फोर राम्स की ताकत प्लस डाइमंड हिट की मजबूती इक्वल्स एक बारी बरतम गुसा पेश है हमारे नए चैंपियन्स ओ ये बिल्कुल सही मैं हूँ इनर्स तुम कितने घटिया हो अब उसे खात्म करो जरूर् केविन नहीं बहुत हुआ अब लडाय का वक्त है फिर से लुको रहम कितनी नई बात है एक गैलेक्टिक हाइपर जम्प की तयारी करो मुझे कुछ नए ग्लाडियेटर्स चाहिए जो हमारे चैंपियन्स के काबिल हों अच्छा है अब हमें कम से कम यहां तो इज़त मिलेगी उससे जिन्दा रखने के लिए थैंक्स बंदूराम तुमने मुझे हराया फिर मेरी जान बजाई अब तुम मेरे मालिक हो मुझे तुम्हारा मालिक नहीं बनना है मैं बस प्रित्वी पर लोटना चाहता हूं अगर तुम अपना पट्टा खोलकर भाग भी गए तो भी यह जल्दी एक नहीं गैलक्सी में जाएगा पर उन गार्ड्स के कॉलर कंट्रोल तक पहुचने का कोई तरीका जरूर होगा हम साब ने कोशिश की पर हम उन्हें ओवर्टेक नहीं कर सके कि शायदा खेले नहीं पर अगर हम सब मिलकर काम करें तो मैं और बरदाश्त नहीं कर सकता मुझे जाज से उताना है रोको उसे वो बेकाबू हो गया है शौक कॉलर्स बेकार हो गये इसके लिए चाहिए बस एक शॉट सगित और ये छोट उक्रेमेटर इतनी डिंगे मत मारो छोटे मिया ये काम तो एक बंदर भी कर सकता तो किया क्यों नहीं तुमने आता दे जो अभी अभी तो मज़ा आने लगा था अभी अभी तो मज़ा आने लगा था यहीं कहीं होंगे उस लिक्स ने तो कहा था वो यहीं से इस जहास की हर चीज कंट्रोल करता है यह बात पूरी तरह सही नहीं है मैंने कहा था यह हाथ इस जहास की हर चीज कंट्रोल करते है उन्हें भी और उन्हें अपने दुश्मनों को खत्म करने में कोई अतराज नहीं है ना कि तुम्हारी तरह मैंने कहा था यह आखे सब कुछ देखती हैं और अब सब लोग देखेंगे मगर शिरुवात में तुम लोग नहीं मरोगे यह मरेंगे अकर हमें हार नहीं है तो क्यों ना हम लड़कर हारे कमाल की जोड़ी है हमारी मुझसे गले लगोगे तो पिछब जाओगे इसके बारे में क्या थ्याल है आराम से हमें एसके पोर्ट रिलिस करने के लिए इसकी ज़रूरत है अब मैं तुम्हारी बात महीं सुनूंगा यह शो का हिस्सा नहीं है मेरा हपम है कि तुम रुको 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 एक मिनिट समझ गया केविन रुको क्या मैंने कहा रुको यह तुमने कैसे यह सिर्फ कंच्रोल कंसोल ऑपरेट नहीं करता यह खुद कंच्रोल कंसोल है और अब मैं इस जहाद की हर चीज कंच्रोल करता हूँ वेल तुम्हारे लिए अच्छा है बद मुझे तुमसे छुका ना मिल गया है यही काफी है इंटर गैलेक्टिक हाइपर जंप लाँच हो रहा है यह मैंने नहीं किया और मैं इसे रोक भी नहीं पा रहा तुम्हारा मुझ पर उतना कंट्रोल नहीं है जितना तुमने सोचा था जल्दे हमें इसकेप पॉट्स तक बहुचना होगा वरना हम दूसरी गयालक्सी में पहुच जाएंगे मदद का एक हाथ बढ़ाओ या छेट तुम्हार एसकेप पॉट्स लेकर अपने प्लानेट्स में वापस लॉट जाओ और तुम्हारी नहीं मेरी जिन्दगी तुम्हारी है और मैं उसे वापस दे रहा हूँ अब जाओ ओ नो ये भी अभी होना था नन्ने पेकार इंसान स्लिक्स फिद्माम को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता कोई नहीं केविन तुमने मेरी जान बचाई बिलकुल आखेल इन बाकी लूजर्स को बचाने में मैंने अपना टाइम क्यों बिट किया क्योंकि मैं खुद तुम्हें सबक चिखाना चाहता हूँ तुम्हारी मदद करने के लिए तुम्हारा चंचा टेक्टॉर गयान आई है और मेरे पावर्स कंबाइन करने की सला के लिए थैंक्स कम आन प्लीज काम करो बस एक बार एक और एलियन को बुलाने की तकलीफ मत उठाओ मैं तुम्हारे सारे पावर्स बहुत अच्छी तरह जाग चुका हूँ अच्छा पर शायद तुम अब तक कैनन बोल्ड से नहीं मिले हो फिलना मत पो तुमल एक गेम खेले इसका नाम है डॉजबाई एक नोर बुझे लगा तुम्हारे अच्छा एक नोर मुझे लगा तुम्हारे चले गए मैंने कहना मेरी जिंदगी अब तुम्हारी है अब हिसाब परावर हुआ तो तुमने मुझे चंचा कहा था एंटरकेलेक्टिक हाइपर जंप लाँच हो रहा है बेन क्या तुम ठीक हो हमने तुम्हें हर जगे तलाश किया कहां थे तुम लंबी कहानी है तुम ठीक हो और केविन किया हुआ उसे खेलने केले नाया साती मिल गया